भारतीय जनता पार्टी के नेता अब खुलकर ramnavami में हिंसा का उकसावा कर रहे हैं और वे सरकारों में हैं। उन्होंने इसे हिंदुत्व के लिए गोलबंदी का जरिया बना लिया है। अब ramnavami उन राज्यों में भी मनाई जाने लगी है जहां इसका रिवाज न था। बंगाल के हावड़ा के शिवपुर में ramnavami के दूसरे रोज भी हिंसा जारी रही। कुछ अखबारों ने इसे पहले पृष्ठ की पहली खबर बनाया है। जिन अखबारों ने इस हिंसा को इतना असाधारण माना कि अपनी पहली खबर बनाया, उन्होंने ठीक एक रोज पहले पूरे भारत में ramnavami के रोज हुई हिंसा की घटनाओं को इतना गंभीर नहीं माना कि पहले पृष्ठ पर उन्हें जगह दे जाए। जबकि ramnavami के रोज एक बार फिर पूरे भारत से मुसलमानों पर हिंसा की खबरें मिली थीं। क्या मान लिया गया है कि ramnavami के दिन तो हिंसा होगी ही? एक रोज बाद क्यों हो रही है? क्या यह आश्चर्य की बात है और इसलिए खबर है? ramnavami के दिन मुसलमानों के खिलाफ हिंसा को अभी भी खबर होना चाहिए। कुछ लोग कहेंगे कि यह वक्तव्य एकतरफा है, लेकिन पहला सच यही है। इस हिंसा में कुछ हिंदू भी घायल हुए होंगे, लेकिन हम जानते हैं कि कई बार आग लगाने वालों के अपने हाथ भी जलते हैं। गुजरात, महाराष्ट्र, बिहार, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश, झारखंड, बंगाल से एक ही तरह की तस्वीरें और वीडियो मिले हैं जिनमें ramnavami के जुलूस में शामिल हिंदू लाठियों, हॉकी स्टिक, तलवारों, बंदूकों के साथ मुसलमान बहुल मोहल्लों, गलियों में घुसकर मुसलमानों को अपमानित करने वाले नारे लगा रहे हैं, मस्जिदों, दरगाहों पर चढ़कर भगवा झंडे लहरा रहे हैं और वहां तोड़फोड़ कर रहे हैं। भारत की संघीय सरकार के गृह मंत्री ने लेकिन सिर्फ बंगाल के राज्यपाल और मुख्यमंत्री को फोन किया है। बंगाल को लेकर उनकी यह विशेष चिंता क्यों है, अनुमान करना कठिन नहीं है। हिंसा के ब्यौरे देने की जरूरत नहीं। उनमें एक तरह की उबाऊ एकरूपता है। तलवार, बंदूक, भगवा गमछे के साथ लफंगों की भीड़, मुसलमानों के खिलाफ गाली गलौज, मस्जिदों के सामने अड़ जाने की जिद, पत्थरबाजी और उन पर भगवा झंडा फहराने की कोशिश। ramnavami के अवसर पर आयोजित शोभायात्राएं हिंदू समाज के भीतर बसी हुई अश्लीलता और हिंसा के खुले बेशर्म प्रदर्शन का बहाना बन गई हैं। इनमें राम की महिमा का गान या जाप नहीं किया जाता, मुसलमानों के प्रति नफरत का ऐलान किया जाता है। कई लोग कहते हैं कि मुसलमानों ने भी पत्थर चलाए हैं।
यह उम्मीद की जाती है कि जुलूस वाले गालियां दें, मस्जिदों में घुसकर उत्पात करें और मुसलमान खामोश देखते रहें। वे भी इंसान हैं और उन्हें भी गुस्सा आता है। हिंदू अपनी हिंसा को यह कहकर जायज ठहराते हैं कि वे मध्यकाल में अपने पूर्वजों पर हुई हिंसा का बदला के रहे हैं। लेकिन वे चाहते हैं कि अभी जो हिंसा कर रहे हैं, उन लोगों पर जिन्होंने हिंदुओं का कुछ नहीं बिगाड़ा है, उसका कोई जवाब न दिया जाए। चूंकि ज्यादातर जगहों पर पुलिस हिंदुओं के साथ होती है या उनके प्रति ही उसका झुकाव होता है, हिंदू और सिर चढ़कर ढिठाई के साथ हिंसा करते हैं। पुलिस बाद में अदालतों में प्रायः हिंदुओं के जुलूस को शांतिपूर्ण बतलाती है और कहती है कि उनकी तरफ से जो हुआ वह मुसलमानों की हिंसा का जवाब था। यही उसने पिछले साल दिल्ली की जहांगीरपुरी में हुई हिंसा के बारे में कहा था। ramnavami के वक्त इस गंदगी और हिंसा का इतिहास पुराना है। यह भी सच है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने इस अवसर का बहुत चतुराई से इस्तेमाल किया है। हाल में सर्वोच्च न्यायालय के वकील चंदर उदय सिंह ने ramnavami की हिंसा को ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में रखते हुए एक रिपोर्ट जारी की है। पिछले कई दशकों की ramnavami की हिंसा की वारदातों की छानबीन करते हुए यह रिपोर्ट इस नतीजे पर पहुंचती है कि यह हिंसा मुसलमान बहुल इलाकों से जुलूस जाने, मस्जिदों के आगे भड़काऊ नारे लगाने के साथ ही होती है। जुलूसों में घातक हथियार लेकर चलना आम बात है। लेकिन नई बात यह हुई है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता अब खुलकर ramnavami में हिंसा का उकसावा कर रहे हैं और वे सरकारों में हैं। उन्होंने इसे हिंदुत्व के लिए गोलबंदी का जरिया बना लिया है। अब ramnavami उन राज्यों में भी मनाई जाने लगी है जहां इसका रिवाज न था, जैसे बंगाल। बंगाल में अभी कुछ साल पहले भाजपा ने इसे अभियान की तरह मनाना शुरू किया है और इसमें बंगाल के बाहर से आए हिंदी भाषी इलाके के लोगों का इस्तेमाल किया जा रहा है। मैंने कुछ साल पहले केरल में ramnavami गुजर जाने के बाद भी ramnavami का बैनर देखा। पूछने पर मालूम हुआ कि वहां यह भाजपा और आरएसएस के जरिए नया आयात है। धीरे धीरे राम के कंधे पर सवार होकर भाजपा की हिंसक राजनीति पूरे देश में पहुंच गई है। अब हमारे पास प्रेमचंद जैसा कोई लेखक नहीं जो हिंदू त्योहारों में की जा रही हिंसा का बिना लागलपेट के विरोध कर सके, जो कह सके कि मस्जिदों के आगे जुलूस रोकने, गाने बजाने की जिद का कोई औचित्य नहीं है और हिंदुओं को खुद को बदलने की जरूरत है। ramnavami के मौके पर जो कुछ किया जा रहा है उसे हिंदुओं के क्षेत्र विस्तार की इच्छा का नतीजा ही मानना चाहिए। हर जगह उनका कब्जा है, यही वे जतलाना चाहते हैं।
इसके साथ वे दूसरों को और कोने में धकेलते जाते हैं। एक तरफ ramnavami में मस्जिदों के सामने हिंसा, दूसरी तरफ रमजान में मुसलमानों को उनके घरों और मोहल्लों में सामूहिक नमाज पढ़ने से रोकना, यह एक प्रकार से हिंदू समाज में बैठी हीनता ग्रंथि का नतीजा है। वे अपने धर्म में सुख नहीं पा रहे, उनका धर्म उन्हें शांति नहीं दे पा रहा। इसकी जगह मुसलमानों और ईसाइयों पर हमला करने में आनंद प्राप्त कर रहे हैं, वही उनका धार्मिक कार्य हो गया है। जैसे हिंदू होंगे वैसा ही उनका धर्म होगा। क्या कहने की जरूरत है कि अभी हीन भाव और घृणा बाकी दूसरे धर्मावलंबियों के मुकाबले हिंदुओं में सबसे अधिक है। फिर हिंदू धर्म के बारे में क्या राय बनेगी?